NirbhyaCase के चार दोषियों में से विनय शर्मा की तरफ से क्यूरेटिव पिटीशन लगने पर हमारी संवाददाता फराह खान ने वकील एपी सिंह से खास बातचीत की। इस दौरान उन्होंने कहा कि विनय कुमार की तरफ से हमने काफी आधार दिए हैं, ये वो आधार है जिसको दिल्ली पुलिस सरकार ने छुपा कर रखा। उन्होंने कहा कि जो फैसला दिया गया है वो गलत है, इसलिए क्यूरेटिव पिटीशन डाली गई है।
Nirbhaya के दोषियों में से एक दोषी विनय ने क्यूरेटिव पिटीशन दायर की और उसी को लेकर बात करने के लिए मेरे साथ डॉक्टर एपी सिंह जी मौजूद है। मैं आपसे ये जानना चाहूंगी कि किस आधार पर ये क्यूरेटिव पिटीशन फाइल हुई है?
देखिए, जो Vinay Kumar Sharma one of the co convict है डेथ रो कन्विक्ट्स में से, इनकी तरफ से हमने कई आधार दिए हैं। ये वो आधार हैं जिन आधारों को 2013, 2014, 15, 16 में दिल्ली सरकार, दिल्ली पुलिस और दिल्ली गवर्नमेंट ने छुपाकर कंसीलमेंट ऑफ फैक्ट किया, जो आपने पटियाला हाउस Court में भी देखा। जब हमारी criminal appeal Delhi high court में अक्षय, विनय और पवन तीनों की तरफ से पड़ी हुई थी, फाइल थी, उसको न दिल्ली सरकार ने बोला, न दिल्ली सरकार के वकीलों ने बोला, न दिल्ली पुलिस ने बोला और Court ने भी कंसील किया। जब हमने रिप्लाई में दिया है जवाब कि हमारी ये अब क्रिमिनल अपील दिल्ली हाई Court में पेंडिंग है और उसको लिखा ही नहीं, ऑर्डर में लिखा, तो इस तरह से Court जो है, जो जुडिशियल ऑफिसर्स हैं, अपने जुडिशियल माइंड को अप्लाई नहीं कर रहे हैं, आर्बिट्रेटरी डिसीजन दे रहे हैं जो कि गलत है।
आपको नहीं लगता कि क्यूरेटिव पिटीशन अगर एक्सेप्ट हो जाती है तो ये जो सज़ा देने का जो सिलसिला है काफ़ी लंबा हो जाएगा प्रोसेस?
देखिए, सजा देना सुधार नहीं है। हमारे देश का संविधान कहता है कि निन्यानवे दोषी चाहे छूट जाएं, निन्यानवे दोषी चाहे छूट जाएं, लेकिन किसी एक निर्दोष व्यक्ति को सजा नहीं होना चाहिए। ये सब जांचने परखने के लिए ये सिस्टम है, इसीलिए एसएलपी, फिर रिव्यू, फिर क्यूरेटिव, ये सारे सिस्टम बने हुए प्रोसेस, हमें उससे गुजरना पड़ेगा। हमें भारत के संविधान, देश की संसद और आईपीसी, सीआरपीसी और देश की सबसे बड़ी अदालत Supremecourt का मान रखना है, उसकी गरिमा को बना के रखना है।
क्यूरेटिव पिटीशन अगर एक्सेप्ट नहीं की जाती है तो फिर आप क्या करेंगे?
देखिए, क्यूरेटिव पिटीशन, हम आशावादी एडवोकेट हैं, हम आशा और विश्वास रखते हैं। क्यूरेटिव पिटीशन अगर एडमिट नहीं भी, आप एडमिट नहीं होने का तो यही मतलब है ना, जब हम सत्रह केसों की लिस्ट दे रहे हैं उसमें एडमिट हुआ है, इसमें क्यों, क्यों नहीं होगी? क्योंकि इसमें मीडिया ट्रायल है, इसमें पॉलिटिकल प्रेशर है, इसमें पब्लिक प्रेशर है। जब इतने सारे प्रेशर बने हुए हों तो मेरा अनुरोध है माननीय सब Supremecourt से भी कि ये पिटीशन इन सब प्रेशर को सेट असाइड करके न्याय की परिकल्पना करते हुए इस पर रिलीफ मिलना चाहिए। और आपका सवाल सही है, लीगल सवाल है कि अगर नहीं, ए, मिलती है रिलीफ तो हमारा जो आगे का प्रोसेस है हम उसको करेंगे।
बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। कैमरा पर्सन विवेक के साथ मैं फराह खान, R9 TV.